आज bahujan samaj के जितने नेता भी जितने भी युवा नेता आते हैं वो आते ही mayawati जी की बुराई करने लगते हैं। ये सच में mayawati जी में कोई कमियां हैं या बुराई है या एक कोई षड्यंत्र है?
देखिए, ये षड्यंत्र है। और जब इलेक्शन शुरू होते हैं, इलेक्शन से दो साल पहले दूसरी पार्टियों के जो चमचे होते हैं, जो भक्त होते हैं, वो बसपा में घुसने के बाद, और बहन जी इतनी दयालु टाइप की हैं कि उन्हें उनके सामने कोई कह दे कि मैं ये काम करूंगा, मैं ये जिम्मेदारी लूँगा, तो बहन जी खुद उसके बढ़ चढ़ के उसको जिम्मेदारी देती हैं। और उसको इतना, वो जब bahujan samaj party में आकर वो जो वहाँ उसको कोई पूछता नहीं दूसरी पार्टियों में, और यहाँ उसे पूछने लगते हैं, तो वो अपने को बहुत बड़ा नेता मानता है। वो अपने को बड़ा ही नहीं, वो अपने को बहन जी से भी बड़ा नेता मानता है। और ऐसा नहीं है कि भाई बुराई बुराई जब बहन जी की बुराई बाद में करते हैं, मैंने कई उदाहरण भी देखे होंगे, कई एम पी एम एल ए देखे होंगे, जब बहन वो कहते हैं कि बहन जी पैसा लेती हैं, और जब उनसे पूछा जाता है कि भाई बहन जी अगर पैसा लेती हैं, जब तुम सांसद बने थे तो तुमसे कितना पैसा लिया था बहन जी ने, वो कहता नहीं नहीं मेरे से कुछ नहीं लिया। भाई जब तेरे से कुछ नहीं लिया था, तू भी सांसद बना था, तू भी विधायक बना था, तो आज तू पार्टी से निकलने के बाद तू कहता है कि बहन जी पैसा लेती हैं। तो ये जो उनके आरोप प्रत्यारोप हैं वो पार्टी में से बाहर जाने के बाद है, जब वो दूसरी पार्टियों की गिरफ्त में आ जाते हैं। और वही लोग जो युवा कहते हैं कि युवा, हमें bahujan samaj party में युवाओं की ज़रूरत है, लेकिन युवा जो है वो युवा का काम न करके वो फिर दूसरी पार्टियों से तालमेल बना के वो अपनी अपना स्थान दूसरी पार्टियों में देखते हैं। और जब bahujan samaj party के नेताओं को पता लग जाता है कि ये आदमी दूसरी पार्टी में जा रहा है, तो बहन जी उसके तो उसको वहाँ से हटा देती हैं। और उसके बाद वो जब दूसरी पार्टी में चले जाते हैं तो बहन जी के बारे में कहते हैं बहन जी पैसा लेती हैं, बहन जी ज़मीन पे बैठाती हैं, बहन जी अकेली कुर्सी पे बैठती हैं। भाई ऐसा कहाँ है? लीडर का सम्मान तो हर एक पार्टी करती है। कौन सा कौन सी पार्टी ऐसी है जो उस पार्टी में उसके लीडर का सम्मान ना होता हो? ऐसा नहीं है कि बहन जी अकेली ही ऐसी है कि जो ज़मीन ऊपर बैठती हैं और सबको नीचे बिठाती हैं। ऐसा उनका जो कहना है वो लोगों का, उनकी मानसिकता ठीक नहीं है और वो बहन जी को बदनाम करना चाहते हैं।
के ऊपर आरोप लगाया जाता है कि वह स्वार्थी हो गई है, किसी अपने इस वो सत्ता के लालच में अंधी हो गई है और किसी और को मौका नहीं देती हैं, किसी युवा नेता को नेता नहीं चुनती हैं। इस बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, जो लोग बहन जी को लालची बताते हैं उनकी मानसिकता ही ख़राब है और वो खुद लालची है, क्योंकि सत्ता चलाने के लिए पैसे की भी ज़रूरत पड़ती है, जनसमूह की ज़रूरत पड़ती है। ऐसा नहीं कि कोई सत्ता फ्री में ही चल जाती है और ऐसी कोई पार्टी नहीं है कि जो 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 लालची ना हो। अब केवल बहन जी ही ऐसी नहीं है कि जिनके पास धन दौलत है, भाजपा के पास भी काफ़ी धन दौलत है, कांग्रेस वालों के पास भी धन दौलत है, सपा वालों के पास भी धन दौलत है, किसके पास धन दौलत नहीं है। और ये जो लोग bahujan samaj के लोग जो बहन जी की बुराई करते हैं, वो लोग खुद खुद लालची हैं, खुद भ्रष्टाचार में लिप्त हैं और वो अपना अपना जो भ्रष्टाचार है वो बहन जी के ऊपर थोपना चाहते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।